बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। दोस्तों, आप वृंदावन गए हैं और गोवर्धन नहीं गए और गोवर्धन की परिक्रमा नहीं लगाई तो शायद आपने बहुत कुछ मिस कर दिया हो। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो मंदिर जहाँ से गोवर्धन की सात कोस की परिक्रमा लगाई जाती है। जी हाँ, जहाँ से गोवर्धन की परिक्रमा शुरू होती है। दोस्तों, इस वीडियो का टाइटल देखकर आपको हैरानी ज़रूर हुई होगी, क्योंकि हमने इसमें आपको बताया कि आपके पाँच हज़ार रुपये बच जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। ये बात भी सही है, क्योंकि अगर आप गोवर्धन आएँ, चाहे आप इंडिया में कहीं से भी हैं, तो कम से कम आपके पाँच हज़ार रुपये तो लग ही जाएंगे। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपके वो पैसे नहीं लगेंगे, क्योंकि हम आपको गोवर्धन पर्वत के जगह के मंदिर के आपको फ्री में दर्शन करवा रहे हैं, जिसमें आपका एक पैसा भी नहीं जा रहा। बस आपसे निवेदन ये है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे हर एक वीडियो आपके मोबाइल में बड़ी ही आसानी से पहुंच जाए। तो दोस्तों, यही वो जगह है जहाँ पे भगवान श्री कृष्ण ने पर्वत को अपनी छोटी उंगली पे उठाया था। ये वही जगह है जहाँ पे भगवान श्री कृष्ण ने अपनी लीलाएं दिखाई थी। मंदिर के हम बाहर खड़े हैं और ऊपर से आपके लिए ये वीडियो कैप्चर कर रहे हैं, क्योंकि मंदिर के अंदर फ़ोटो लेना सख्त मना है, वीडियोग्राफी करना सख्त मना है, लेकिन आपको फिर भी हम दूर से दर्शन करवा रहे हैं गोवर्धन धारी के दर्शन। यहाँ हम आपको ये भी बता दें कि साल के प्रतिदिन यानी हर दिन यहाँ पे भीड़ लगी रहती है। प्रभु के दर्शन के लिए भीड़ ऐसे ही होती है, चाहे वो साल का कौन सा भी महीना हो। हम इस वक्त आए तो यहाँ भी हमको बहुत सारी भीड़ मिली, लेकिन जब हम परिक्रमा पर गए वहाँ पर तो भीड़ का अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल था। यहाँ दिन रात भीड़ लगी रहती है, चाहे सुबह या शाम, आपको ये मंदिर ऐसे ही नज़र आएगा। परिक्रमा की बात करें तो यहाँ से परिक्रमा शुरू होकर यहीं पर आकर परिक्रमा ख़त्म होती है। परिक्रमा 21 किलोमीटर की होती है, जो कि करीब 4 या 5 घंटों में पूरी की जा सकती है, वो भी बड़े आराम से। और हाँ, परिक्रमा के वक्त आपको थकान नहीं होगी, लेकिन बाद में तो <laughs> थोड़ी सी महसूस होगी, लेकिन आनंद बहुत आएगा, ये मेरा दावा है। वृंदावन से जुड़े हुए बहुत सारे वीडियो हम लेके आने वाले हैं और पीछे भी आप वीडियो जाकर देख सकते हैं, जिसमें हमने वृंदावन के बारे में बहुत सारी जानकारी दी है। अगर आप कभी वृंदावन आएँ तो हमारे वीडियो देख कर आएँ, इससे आपको फ़ायदा बहुत होगा, क्योंकि आपको कहाँ रुकना है, कहाँ ठहरना है, वो सारी जानकारी हम अपने आगामी वीडियोस और पिछले वीडियो में दे रहे हैं और ऐसे ही देते आएंगे। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हर रोज़ हमारा वीडियो आपके मोबाइल में बड़े ही प्यार से पहुंच जाए। चलिए मिलते हैं कल एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ, वो भी वृंदावन की यात्रा के बारे में। तब तक आप हमेशा की तरह मस्त रहें, व्यस्त रहें और ज़बरदस्त रहें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।